Hey guys, welcome to Defence Spectrum. तो बहुत ही अच्छी वीडियो आ गई आप सभी के लिए CURRENT AFFAIRS, जिस सभी को आप बहुत बार कमेंट करके बता रहे थे कि सर प्लीज़ ट्रिक्स के साथ CURRENT AFFAIRS याद करवा दीजिए हमको, हमको CURRENT AFFAIRS याद नहीं हो रहा है। तो ये वाली वीडियो आपके लिए आ चुकी है गाइस। बस इस वीडियो को अभी लाइक कर देना और कमेंट जरूर से ज़रूर करके जाना गाइस, ठीक है। देखो हम लोग जनवरी से लेके जनवरी 2021 से लेके 1 अगस्त तक का पूरा CURRENT AFFAIRS का क्रिप्स लेकर आए हैं और वो सब आपको सब कुछ सब कुछ याद हो जाए होने वाला है, ठीक है। देखो कैसे कैसे पढ़ाने वाला हूँ मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। सबसे पहले रैंक एंड इंडेक्स पढ़ाऊंगा मैं, याद हो जाएंगे आपको। फिर अवार्ड्स एंड ऑनर करवाएंगे, इसके अंदर लिटरेचर जो रिलेटेड है वो अलग, स्पोर्ट्स के जो कंटेंट में आएगा वो अलग। 93 ऑस्कर्स जो अवार्ड हुए हैं 2021 में, और सेवेंटी फोर्थ जो हुआ है बाफ्टा अवार्ड वो, दादा साहेब फाल्के अवार्ड हुआ है फिफ्टी वन वाला वो, sixty seventh national Filmfare award, sixty six national award, तो सारे के सारे आपके अवार्ड्स एंड ऑनर सब कुछ खत्म हो जाएगा। उसके बाद गाइस मेजर स्पोर्ट्स इवेंट्स जो अभी हुए हैं रिसेंटली, उसमें किसको क्या प्राइज़ मिला, कौन सा प्लेयर कौन से गेम से रिलेटेड है, जो भी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ा रहा हूँ मैं, ठीक है। उसके बाद आता है गाइस आपका अपकमिंग स्पोर्ट्स इवेंट्स मेजर, वो भी सब कुछ याद होने वाला है, ठीक है, सब कुछ याद होने वाला है। Major military exercise, books and all. तो गाइस पहला टॉपिक है रैंक। क्या है? रैंक ऑफ इंडिया, या इसको इंडेक्स भी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ से आपके एग्जाम में फिक्स क्वेश्चन है, किस इंडिया की रैंक पूछी जाएगी कि इंडिया की रैंक किस भी एक इंडेक्स में कितनी आई है। तो मैंने एक ये चार्ट टाइप बना दिया है, इंडेक्स किसने वो दी है, उसमें टॉपर कौन है और इंडिया की रैंक कितनी आई है, ठीक है। तो ये चार्ट अपनी आप कॉपी में बना सकते हैं और इसी के साथ साथ मैंने ये याद करवा दिया। देखो अगर किसी को रट्टा मारना है, कुछ बच्चे यहाँ रट्टा मारने वाले होंगे ना, तो ये ही रैंक याद कर लें बस। अगर ऑप्शन के अंदर ये रैंक आएंगी तो आप डायरेक्ट भी टिक कर सकते हैं, भले ही आपको उस इंडेक्स का नाम पता हो या ना पता हो, क्योंकि यही रैंक आई हैं, ठीक है। आपके AFCAT के एग्जाम में यही आने वाली है, इनमें इसके बाहर नहीं आएंगी, ठीक है। देखो अब याद करने वाली ट्रिक है, स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं। पहला क्या है, आईडीएम वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस, ठीक है, किसने दिया है? आईएमडी ने दिया है, institute of management and development. Topper, topper कौन है इसमें, टॉप किसने किया है? स्विट्जरलैंड ने। इंडिया की रैंक कितनी है? 43। सब कुछ याद हो जाएगा ट्रिक्स के साथ, कोई दिक्कत की बात नहीं। अभी सिर्फ आप पढ़ो एक बार, सिर्फ एक बार देख तो लो कितनी कितनी रैंक आई है। याद मेरी, याद मेरी जिम्मेदारी करवाना है, मैं सब कुछ याद करवाऊंगा आपको। अब आता है पीस के अंदर, ये गाइस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ग्लोबल पीस इंडेक्स में हमारी रैंक आई है 135, कितनी आई है? 135। और अफगानिस्तान इसमें लास्ट है, वो तो खैर आपको पता ही होगा। अभी अब अभी रिसेंटली अफगानिस्तान में इशू भी चल रहे हैं उस वजह से भी, और पहले से भी अफगानिस्तान हमेशा सबसे कम पीस है अफगानिस्तान के अंदर, और आइसलैंड के अंदर सबसे ज़्यादा पीस है। उसके बाद आता है तीसरा सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट 2021, किसने दी है? S D S N, sustainable development sustain network, solution network, sorry solution network, sustainable development solution network ने दी है, एस डी एस एन ने। फिनलैंड इसमें टॉप है और इंडिया की रैंक आई है 120। गाइस एक सेकेंड बस आप रुकना और मैं आपको मैप दिखा रहा हूँ।
देखो मैप क्यों दिखा रहा हूँ उसका रीज़न मैं अभी आपको बताऊंगा। ये अपना इंडिया हो गया, तो अब यहाँ पे आ जाओ, ये वाला रीज़न है यूरोप वाला, इसको थोड़ा जूम करता हूँ मैं। अगर कभी भी आपको टॉप कंट्री में तुक्का मारना हो, किसमें, टॉप कंट्री, कोई भी एक टॉप कंट्री है आपको तुक्का मारना है, तो अगर ऑप्शन के अंदर नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, डेनमार्क और आइसलैंड, ये चार पांच कंट्री आती हैं, तो ये हमेशा कोई भी अच्छे काम में ये हमेशा टॉप पे रहती हैं, हमेशा यही होंगी टॉप पर। देखो एफ कैट के अंदर, खासकर एफ कैट के अंदर कैपिटल्स भी आते हैं, तो मैं इनके कैपिटल्स भी याद करवा देता हूँ कि आसान है ये, यहाँ से पक्का क्वेश्चन आएगा। जूम कर लेते हैं देखो इसको। पहला, नॉर्वे का कैपिटल क्या है? ओस्लो। देखो अगर आप रास्ते पे कहीं जा रहे हो, अगर आगे लिखा हुआ है नो वे, आगे नो वे, तो आपके वहाँ से स्लो स्लो जाना है ना, स्लो धीरे धीरे जाओ भैया, आगे रास्ता नहीं है जाने का। तो नॉर्वे का कैपिटल क्या हो गया? ओस्लो, ओस्लो, ठीक है। देखो आपका किसी का भी घर, घर होगा, होम होता है, वो बहुत ही स्वीडन मतलब स्वीट होता है ना, तो स्वीडन की राजधानी क्या हो गई? स्टॉकहोम। याद रहेगा ये, किसी का भी घर कैसा होता है? स्वीडन होता है, स्वीट होता है, ठीक है। इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। अब फिनलैंड की है हेलसिंकी, क्या है इसका कैपिटल फिनलैंड का? हेलसिंकी, फिनलैंड हेलसिंकी, एक दो बार बोलोगे याद हो जाएगा। तो तीन, नॉर्वे का ओस्लो, स्वीडन मतलब हमारा होम कैसा होता है? स्वीट होता है, फिनलैंड का क्या है? हेलसिंकी। देखो और जूम करते हैं, डेनमार्क का कैपिटल क्या है? कोपनहेगन है। देखो जब भी हम कोई मार्क करते हैं किससे करते हैं? एक पेन से करते हैं, पेन से। इस, इसको ऐसे याद रखना, डेनमार्क का कैपिटल क्या है? कोपनहेगन। गाइस इनमें से ही क्वेश्चन आएगा बिकॉज ये ज़्यादा टॉप में रहती हैं हमेशा कंट्रीज, जो हमेशा न्यूज़ में बनी रहती हैं वहीं से ही कैपिटल पूछा जाता है। तो डेनमार्क का कैपिटल क्या है? कोपनहेगन। को पेन, पेन आ रहा है देखो इसके अंदर, पी एन पेन, तो हम मार्क किससे करते हैं? पेन से करते हैं। मेरे ख्याल से ये भी आपको याद हो गया होगा। अब ये वाली कंट्री बच गई है, ये रहा आइसलैंड, ये रहा आइसलैंड, ठीक है। तो मेरे ख्याल से यही अगर आपको तुक्का मारना है, मैं क्यों आया था यहाँ पे ग्राफ के ऊपर, मैं इसलिए आया था ये बताने के लिए क्योंकि अगर आपको तुक्का मारना है तो या तो आइसलैंड, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड और डेनमार्क, इन्हीं चार पांच कंट्री में से आप तुक्का मार सकते हैं अगर आपको तुक्का मारना है कि टॉप कंट्रीज़ कौन सी हैं। तो गाइस अब आगे चलते हैं। देखो F D I, foreign foreign direct investment, world investment report, तो इसमें पाँचवें नंबर पे हम लोग। डिजिटल न्यूज़ रिपोर्ट, इसमें हम लोग थर्टी वन है, थर्टी वन रैंक है। फिनलैंड देखो, तुक्का मारना देखो, Finland, Ireland, Switzerland, Finland, Finland, देखो सारे टॉपर वही हैं। अब आता है आपका ये हैप्पीनेस, हैप्पीनेस रिपोर्ट में हमारी रैंक वन थर्टी नाइन है। और ये क्या है, हेनले जो पासपोर्ट होती है इसमें जापान फर्स्ट नंबर पर है और इंडिया की रैंक एटी फाइव है। सब कुछ याद हो जाएगा, सिर्फ अभी आप एक बार बैठो। करप्शन में, करप्शन में रैंक इंडिया की एटी सिक्स है, डेनमार्क में बिल्कुल भी करप्शन नहीं होता और न्यूजीलैंड में भी करप्शन नहीं होता। आगे चलते हैं, इसको थोड़ा जूम करते हैं। अब आता है आपका, अगर गाइज आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके Defence Spectrum का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। Defence Spectrum का ऐप का लिंक दे रखा है, वहाँ जाके आपको ये पीडीएफ फ्री में मिल जाएगी, आप वहाँ से जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं।
देखो ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क, ये बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, इसको कौन देता है? जर्मन वॉच, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स किसके द्वारा दिया जाता है? तो सबसे ज़्यादा रिस्क मोजाम्बिक, जिम्बाब्वे, तो ये जो हैं बहामास, ये जो आइलैंड्स हैं सारे छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, है ना, तो सबसे ज़्यादा रिस्क इन्हीं को होता है क्योंकि वाटर लेवल बढ़ता है और ये डूबने लगते हैं। तो इंडिया सातवें नंबर पर है रिस्क पे, क्योंकि क्यों आता है बताओ सातवें नंबर पे? क्योंकि इंडिया का भी एक आइलैंड है, इसका नाम है अंडमान एंड निकोबार और लक्षद्वीप। तो ये जो हैं ये थोड़े से रिस्क में आते हैं, क्लाइमेट जब भी कभी चेंज चेंज होता है तो ये इनके ऊपर ज़्यादा रिस्क आता है। उसके बाद आता है डेमोक्रेसी इंडेक्स, डेमोक्रेसी में 53 है, देखो नॉर्वे फिर से टॉप पे आ गया। इकोनॉमिकल फ्रीडम इंडेक्स, इसमें वन टू वन है। देखो हम कैसे इसको कैसे याद कर सकते हैं, इकोनॉमी वाले को हम एक का दो करते हैं, है ना, <laughs> एक रुपये का दो रुपये कन्वर्ट कर देते हैं, एक का दो, एक का दो, एक का दो, ये है ना, आ, कौन सी मूवी है वो, हेरा फेरी, पैसा डबल, है ना, तो वैसे इकोनॉमी इसी इसी तरीके से आप ये वाला याद कर सकते हैं वन टू वन। अब आता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, इसमें फोर्टी है हमारी रैंक। उसके बाद आता है ग्लोबल जेंडर गैप, देखो जेंडर गैप मतलब लड़की और लड़के में कितना गैप है, इसमें आयरलैंड में जीरो गैप है, मतलब जितने लड़कियां हैं उतने ही लड़के हैं, और वन फोर्टी हमारी रैंक है इसमें। और अगर फिर से इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स फोर्टी नाइन है हमारा। उसके बाद फिर से आगे चलते हैं world press index, press index में हमारा रैंक है वन फोर्टी टू, नॉर्वे फिर से टॉप पर है। वही तो मैंने इसलिए वो स्टार्टिंग में कंट्रीज़ बताई थी, अगर बाई चांस कोई ऑप्शन में आता है तो वो सारे ऑप्शन नहीं देगा, नॉर्वे, फिनलैंड और ये सारे सारे ऑप्शन नहीं देगा, वो एक ही एक ही ऑप्शन में देगा, तो आप तुक्का मारने में आपको आसानी हो जाएगी अगर उसने टॉप पूछा। देखो इंडिया की रैंक तो मैं याद करवा ही दूंगा, ठीक है, अभी बस आप देख लो एक बार, उसके बाद फिर ये याद हो जाएंगी। एनर्जी में इंडिया की रैंक है एटी सेवन, स्वीडन फिर से टॉप पर है। और फिर एक गुड गवर्नेंस में फोर्टी नाइन है इंडिया की रैंक। उसके बाद ऊपर चलते हैं इसी में वर्ल्ड गिविंग, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पहली बार स्टार्ट हुआ है गाइस, फर्स्ट टाइम है, इंपॉर्टेंट है इसलिए आ सकता है। वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स कोविड में हेल्प करिए, ठीक है, charity aid foundation C F C F ने दिया है। इंडोनेशिया फर्स्ट नंबर पे, इंडोनेशिया ने बहुत लोगों की हेल्प करी है, इंडिया फोर्टीन नंबर पर है, ठीक है। उसके बाद आता है रिन्यूएबल एनर्जी कंट्री, ये इंडिया की रैंक थर्ड है। तो अब मैं इसको कैसे याद करवाऊंगा रैंक्स को, सारी रैंक्स एक साथ लिखना अपनी कॉपी के अंदर, जैसे मैंने ये स्क्रीन के ऊपर लिखी हुई है, three seven fourteen forty three forty nine fifty three eighty six eighty seven one twenty one twenty one, इस तरीके से सारी एक साथ लिख, लिखना। देखो अब ट्रिक देखो, थर्ड रैंक, तीन रैंक किस में आई है, इंडिया की आई है रिन्यूएबल एनर्जी, अभी मैंने बताया था रिन्यूएबल एनर्जी में इंडिया की रैंक कितनी आई है, थर्ड आई है। कैसे याद रहेगा, रिन्यूएबल एनर्जी केवल तीन ही चीज़ होती हैं, एक तो सन होता है, एक होता है वाटर, एक होता है एयर, है ना, एयर, ये ए है एयर। तो तीन चीज़ से हमें रिन्यूएबल एनर्जी मिलती है। तो ये इसी इसी तरीके से अगर तीन रैंक पूछता है हमारी किस में आई है, किस में आई है, आपको ये अब, अब ये याद रहेगा कि रिन्यूएबल एनर्जी में हमारी रैंक आई है थर्ड, ठीक है। अब आता है सेवन, सेवन में हमारी सेवन कैसे रैंक आई है, देखो जब भी कभी क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स, क्लाइमेट में क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स में हमारी रैंक आई है सेवन, ये कैसे याद रहेगा, जब भी देखो क्लाइमेट रिस्क होता है तो हम सब लोग साथ साथ आ जाते हैं, साथ साथ आ जाते हैं, हिंदी वाला साथ है ना, एक साथ आ जाते हैं। तो उसी तरीके से जब भी कभी क्लाइमेट चेंज होगा तो हम लोग सब लोग साथ साथ आ जाएंगे। इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। अब आता है आपका फोर्टीन, देखो फोर्टीन को हिंदी में क्या बोलते हैं? चौदह, ठीक है। इसमें गिविंग में अभी मैंने आपको बताया था पहली बार हमने किसी को कुछ दिया है क्या, कोविड की वैक्सीन, तो फोर्टीन मतलब चौदह, इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। तो हम लोग गिविंग में सबसे आगे होते हैं, है ना। कोई इसको नेगेटिव सेंस में ना ले, बस ये याद करने की ट्रिक है। तो गिविंग इंडेक्स में हमारी रैंक कितनी है? फोर्टीन है। थर्ड थ्री किसमें? रिन्यूएबल में हो गई, सेवन हो गई क्लाइमेट चेंज में, साथ साथ आ जाते हैं, चौदह मतलब गिविंग होता है। फिर फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री में देखो कैसे याद कर सकते हो आप, चार लोग एक साइड हो गए, एक दो तीन और चार और तीन हो गए, तो आप खुद बताओ इनमें कोई कॉम्पिटिशन होगा? यहाँ पे चार लोग हैं, यहाँ पे तीन लोग हैं और एक ही रस्सी को खींच रहे हैं, टग ऑफ वार चल रहा है। इस तरीके से आप कुछ भी याद कर सकते हैं। फोर्टी थ्री में कॉम्पिटिशन मतलब कॉम्पिटिशन आ जाता है, कॉम्पिटिटिवनेस आ जाती है, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ, इसके अंदर आ जाता है world competition index, competition index, ठीक है, याद रहेगा ये। अब आता है आपका गाइस फोर्टी नाइन। फोर्टी नाइन कैसे याद, आप कभी जियो के अंदर रिचार्ज करवाते हो, किसका? इंटरनेट का, इंटरनेट का, ठीक है, इंटरनेट का रिचार्ज करवाते हो फोर्टी नाइन रुपये का, तो उसी तरीके से आप याद कर सकते हो फोर्टी नाइन का रिचार्ज होता है इंटरनेट का, तो ये इंटरनेट इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स है, ठीक है। आपको पीडीएफ तो मिल जाएगी, आपको सिर्फ ये मैं याद करवा रहा हूँ। थ्री से हो गया रिन्यूएबल एनर्जी, सेवन से हो गया क्लाइमेट रिस्क, क्योंकि साथ साथ आ जाते हैं, चौदह गिविंग हो गया, फोर्टी थ्री हो गया, चार और तीन तो कॉम्पिटिशन हो जाएगा। फोर्टी नाइन का हम फ़ोन में रिचार्ज करवाते हैं, जियो में इंटरनेट रिचार्ज, इस तरीके से याद हो सकता है। तो इंटरनेट का इंडेक्स में हमारी क्या रैंक है, फोर्टी नाइन है। फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री को एक सेकंड के लिए छोड़ो, इसको बाद में याद करवाऊंगा, आगे चलते हैं नीचे, क्योंकि जो पहले इंपॉर्टेंट है वो पहले याद होनी चाहिए ना। देखो अब आता है आपका एटी सिक्स, एटी सिक्स कैसे याद होगा, एट और सिक्स, इतने रुपए का हम करप्शन लेते हैं। इस तरीके से कुछ भी यार याद करना पड़ेगा ना, तो eighty three, eighty six, sorry eighty six से क्या हो गया, करप्शन। अगर आपको कोई भी काम करवाना है तो एट्टी सिक्स रुपये देने पड़ेंगे, करप्शन करना पड़ेगा। गाइस सिर्फ कोई भी इसको प्लीज़ नेगेटिव सेंस में ना ले, ये सिर्फ छोटी छोटी ट्रिक्स हैं, ये आपको याद रहेंगी, मैं, मैं बता रहा हूँ ना, ये याद रह ही जाएंगी। एट्टी सिक्स करप्शन, एक बार आपको रिवीजन में आपको टेस्ट ले लूँगा, आपको खुद फील होगा कि हाँ भाई मेरे को ये याद हो गया। उसके बाद है गाइस वन ट्वेंटी, देखो मैं बीच में जो छोड़ रहा हूँ वो ये नहीं कि वो करवाऊंगा नहीं करवाऊंगा, अभी वन ट्वेंटी देखो पहले आप। वन ट्वेंटी में हमारी ये है, वन ट्वेंटी हमारी रैंक है इंडिया की, किसमें, सस्टेनेबल डेवलपमेंट में। देखो जब भी कभी आप डेवलपमेंट गोल, हमारा एक गोल सेट करते हैं तो हमें रात को बारह बारह बजे तक पढ़ना पड़ता है, रात को बारह बजे तक पढ़ना पड़ता है, किसके लिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के लिए, एस डी गोल के लिए हमें बारह बारह बजे तक पढ़-, पढ़ना पड़ता है। तो उस तरीके से याद हो जाएगी वन टू जीरो हमारी रैंक है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, ठीक है, इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। अब आता है वन टू वन, मैंने ये स्टार्टिंग में याद करवा, करवा दिया था आपको। वन टू वन मतलब पैसा डबल करना है ना, एक का दो करना। अक्षय कुमार ने बोलता ना पैसा डबल, इक्कीस दिन में पैसा डबल, तो इक्कीस दिन भी आ रहा है, है ना, और पैसा डबल भी हो रहा है, एक का दो हो रहा है। तो इस तरीके से ये आपको इकोनॉमिकल फ्रीडम में आ जाएगा। इकोनॉमी मतलब पैसा होता है। तो गाइज़ अगर आप में से कोई भी AFCAT, C D S, C A P F, कोई भी डिफेंस एग्जाम, इवन S S B की कोई प्रिपरेशन कर रहा है, तो Defence Spectrum चैनल पे जाने के बाद आपको यहाँ पे प्लेलिस्ट का बटन पे जाना है। कहाँ पे? प्लेलिस्ट वाले जो बटन है यहाँ पे जाना है। यहाँ पे आपको ये मिल जाएगा क्या, AFCAT का, C A P F, C D S, S S B की प्लेलिस्ट। यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ मिलेंगी गाइस, यहाँ पे आपको एक बार जाके देखना है और आप चाहे तो वीडियोस भी जाके चेकआउट कर सकते हैं गाइस। हम लोग सब कुछ ट्रिक से याद करवाते हैं और जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में आपको एग्जाम क्लियर करने में बहुत ही हेल्पफुल होता है। अब आता है वन थर्टी फाइव, नीचे आ जाते हैं गाइस।
ये देखो फोर टू वन, एक्चुअली क्या है, मैं इसको फोर टू वन क्यों पढ़ रहा हूँ, देखो गाना सुना होगा ना, वन टू का फोर, फोर टू का वन, फोर टू का वन, है ना, वन टू का four, four two one, my name is Lakhan, है ना। तो ये उसी से ही याद हो जाएगा। कैसे, ये हमारी प्रेस करती है, प्रेस मतलब वर्ल्ड फ्रीडम प्रेस इंडेक्स की बात कर रहा हूँ मैं। हमारी जो प्रेस है वो कुछ का कुछ दिखाएगी, हमारे जो न्यूज़ चैनल हैं वो कुछ का कुछ दिखाएंगे, एग्जैक्ट न्यूज़ नहीं करते, तो वो फोर टू का वन कर देते हैं, फोर टू का वन, फोर टू का वन, ठीक है। इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। प्रेस क्या करती है हमारी, फोर टू का वन कर देती है। देखो one thirty five, one thirty five ये हमारी पीस है, पैंतीस, इसको थर्टी फाइव को हम पैंतीस बोलते हैं हिंदी में, और पैंतीस और पीस एक सा कुछ लग रहा है, है ना, पैंतीस और पीस एक सा फील हो रहा है, तो ये इस तरीके से याद हो सकता है। अब आता है आपका guys one thirty nine world prosperity index, और वन फोर्टी का क्या है, वन फोर्टी का मैंने बता दिया था जेंडर है, है ना। इसको कैसे याद रखोगे, देखो फोर्टीन, जो फोर्टीन ईयर की जो लड़कियाँ होती हैं उनमें ज़्यादा जेंडर गैप, इस तरीके से कुछ भी आप गर्ल्स से रिलेट कर सकते हो आप उसको। जो फोर्टीन ईयर की गर्ल्स होती हैं उनमें जेंडर, इस तरीके से आप जेंडर गैप का याद कर सकते हो। वैसे ये है किसका, जेंडर गैप का, ठीक है। और कौन सा बच गया था, ये दो बच गए, फिफ्टी थ्री और एटी सेवन। फिफ्टी थ्री का क्या, फिफ्टी थ्री का है डेमोक्रेसी। देखो इसको कैसे याद कर सकते हो, फिफ्टी थ्री और हो गए हैं हमारी डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी, और एटी सेवन में एट से सेवन, सेवन था फिर एट हो गया, तो एनर्जी का ट्रांजिशन हो रहा है, एनर्जी का ट्रांजिशन हो रहा है, ठीक है। अब देखो आ, मेरे ख्याल से ये आपको सारे के सारे याद हो गए होंगे, नहीं हुए तो देखो अभी रिवीजन करवाऊंगा, अभी सारे के सारे आप खुद बताओगे अपने मुंह से। चलो बताओ थ्री का क्या था, थ्री का था रिन्यूएबल एनर्जी, ठीक है। सेवन का क्या था, सेवन मतलब सात सात बताया था मैंने, सात सात आ जाते हैं, तो किसमें, जब भी कभी क्लाइमेट में रिस्क होता है। फोर्टीन का क्या था, गिविंग, ठीक है। उसके बाद क्या था, फोर और थ्री, जब चार और तीन होगा तो क्या होगा, कंपटीशन हो जाता है बीच में। फोर्टी नाइन का जियो का इंटरनेट का रिचार्ज होता है, मैंने बताया था। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री बताओ क्या था, फिफ्टी थ्री बताओ और वन ट्वेंटी बताओ और वन टू वन बताओ। चलो वन टू वन का तो मेरे ख्याल से आपने सबने बता दिया इकोनॉमिकल, क्योंकि पैसा था, ठीक है। वन ट्वेंटी का बारह बजे तक हम क्या अपनी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की तैयारी करते हैं। फिफ्टी थ्री क्या था, डेमोक्रेसी, ठीक है। उसके बाद अब मैं एक दो क्वेश्चन और पूछता हूँ आपसे, देखते हैं वन फोर टू का बताएंगे आप क्या था, ये आप कमेंट में करें फटाफट, इसका कमेंट करें, और मैं वेट कर रहा हूँ, देख रहा हूँ कौन कौन कमेंट करेगा। काफ़ी लोग का जल्दी आंसर दें। उसके बाद आप इसका बताएंगे, किसका बताएंगे, वन थर्टी फाइव का बताएंगे, और लास्ट एक फोर्टीन का बताएंगे। इंडिया की रैंक है, ठीक है, one forty two, one thirty five और फोर्टीन। कमेंट में लिख के बताएंगे सब आप मेरे को कि इसमें इंडिया की क्या क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्योंकि रैंक तो मैंने आपको याद करवा दी है, है ना, इंडिया की सारी की सारी, ठीक है। तो गाइज़ अगर जो अभी मैं पढ़ा रहा था, अगर आपको इसकी पीडीएफ डाउनलोड करनी है ना, पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो आप defence spectrum app play store से जाके डाउनलोड कर सकते हैं गाइज़, ठीक है। और गाइज़ प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.